डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, ओडिशा की Manda भैंस को मिला इंडिजिनस टैग। ओडिशा की Manda भैंस को स्वदेशी और अद्वितीय भैंस के रूप में इंडिजिनस टैग दिया गया है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद से संबद्ध National Bureau of Animal Genetic Resources यानी NBAGR ने Manda भैंस को भारत में पाई जाने वाली भैंसों की उन्नीसवीं अनूठी नस्ल के रूप में मान्यता दी है। Manda भैंस पूर्वी घाटों और ओडिशा के Koraput क्षेत्र के पठार में पाई जाती है। इन भैंसों की त्वचा ग्रे रंग की होती है, जबकि इनके बाल कॉपर कलर के होते हैं। साथ ही इनके पैरों का निचला हिस्सा थोड़े हल्के रंग का होता है और घुटने पर तांबई रंग के बाल होते हैं। ये छोटे आकार की मजबूत भैंसें होती हैं। देशी इलाकों में इस नस्ल की लगभग एक लाख भैंसें हैं। ये राज्य के Koraput, मलकानगिरी और नबरंगपुर जिलों के अपने मूल निवास स्थान में जुताई और अन्य कृषि कार्यों में उपयोग की जाती हैं। Manda भैंसें लगभग तीन साल में परिपक्व हो जाती हैं और इनका जीवन काल आमतौर पर बीस वर्ष का होता है। इनमें परजीवी संक्रमण प्रतिरोधी क्षमता अधिक होती है, साथ ही ये कम रोग प्रवण होती हैं। ये कम लागत पर भी उत्पादन में सहायक होती हैं। इस विशेष दर्जे के मिलने से इन भैंसों के संरक्षण को बढ़ावा मिल सकेगा। गौरतलब है कि इससे पहले भैंसों की दो नस्लों चिलिका और कालाहांडी, चार मवेशी नस्लों बिंझारपुरी, Motu, Ghumusari और खरियार और भेड़ की एक नस्ल केंद्रपाड़ा भेड़ को राष्ट्रीय स्तर पर पंजीकृत किया जा चुका है। डियर व्यूअर्स, इस टॉपिक को अंग्रेजी में देखने के लिए देखिए हमारा इंग्लिश यूट्यूब चैनल।